नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। बहुत दिनों बाद मैं जो है अपना ये ब्लॉग डाल रही हूँ। आप लोगों ने तो देखा ही होगा, मैं बोला ब्लॉग इस समय नहीं डाल रही थी। डेढ़ या दो महीना हो गया होगा मैं जो है वीडियो नहीं डाली हूँ। किसी कारण मैं वीडियो नहीं डाल रही थी। तो चलिए मैं अपने इस ब्लॉग में वो क्या कारण है सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एक्चुअली में मैं वीडियो इसलिए नहीं डाल रही थी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा दुखी और अपसेट हो गई थी, बहुत ज़्यादा उदास थी मैं। एक्चुअली में मेरे पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। मेरे पापा का डेथ हो गया पंद्रह फरवरी को उनका डेथ हुआ। उस टाइम मैं बहुत दुखी, बहुत उदास, बहुत रोई भी। मैं अपने मायके चली गई और मैं इतनी ज़्यादा दुखी उदास, कोई भी हो उस जगह पर हर किसी को तकलीफ़ होगा। एक बेटी के लिए उसके बाप की जगह बहुत ज़रूरी रहती है, बाप का जगह कोई नहीं ले सकता है। तो मैं इस वजह से वीडियो नहीं डाल पाई। पता नहीं कैसे लोग ऐसे दुखी मोमेंट में भी वीडियो बनाते हैं और डालते हैं। मुझसे तो नहीं हो पाया ये सब चीज़, मैं नहीं कर पाई और मैं बहुत सदमे में भी थी। इस वजह से मैं बिल्कुल जो है वीडियो वगैरह नहीं बनाती थी। आप लोगों ने तो देखा ही होगा मैं काफ़ी दिनों तक कोई वीडियो नहीं डाली। मैं तो मोबाइल भी नहीं लेती थी क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता था कुछ भी, बिल्कुल कुछ भी नहीं अच्छा लगता था। पूरे टाइम उदासी सी रहती थी क्योंकि मैं अपने पापा से, मैं क्या हम बहनें अपने पापा से बहुत प्यार करते थे। मेरे पापा थे ही इतने अच्छे थे मेरे पापा कि शायद इस दुनिया में उनसे, उनके इतना अच्छा कोई इंसान ही नहीं है। जो हम सबको बहुत प्यार करते थे मेरे पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में हो गई थी, लेकिन फिर क्या किया जाए, ज़िंदगी तो चलती ही रहती है, कभी नहीं रुकती है। मैं अपने मायके डेढ़ महीना थी अपनी मम्मी के पास, उसके बाद मैं अपने ससुराल आ गई। आई अपने ससुराल, फिर पहले जैसी ज़िंदगी चलने लगी, पहले जैसा रूटीन होने लगा। अब क्या करेंगे, ज़िंदगी तो चलने का ही नाम है, वो तो कभी नहीं रुकती है। फिर मैं सोची क्यों ना वीडियो वगैरह डालना शुरू करूं और मैं आप लोगों को भी बताऊं कि मैं वीडियो क्यों नहीं डाल रही थी। तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ भी शेयर की कि मैं क्यों नहीं डाल रही थी, क्या वजह थी। अब मैं कोशिश करूंगी कि मैं हर रोज़ वीडियो डालूं आप लोगों के लिए। अभी तो मैं फ़िलहाल यही कोशिश करूंगी, लेकिन देखिए कितना मैं डाल पाती हूँ वीडियो। रोज़ नहीं तो दो दिन पे, तीन दिन पे ज़रूर डालूंगी, आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूंगी।
तो चलिए इसी तरीके से मेरा वो पल रहा। ये अगले दिन का है, सुबह मॉर्निंग में नहावा के मैं कपड़े डाल रही हूँ। कपड़े सारे धुल गए हैं तो बस उन्हीं कपड़ों को डालने में लगी हुई हूँ। उसके बाद अब अपने गार्डन से फूल तोड़ूँगी, फूल तोड़ के पूजा पाठ करूँगी। ये दिन संडे वाले दिन का है। संडे को सुबह नहाने वहाने के बाद जैसे मैं हर रोज़ पूजा करती हूँ उसी तरीके से आज भी अपने डेली रूटीन में जैसे पूजा होता है उसी तरीके से करूँगी। मेरे गार्डन में इस समय फूल वगैरह बहुत लगे हुए हैं, आप लोगों ने देखा ही है। अब मैं मंदिर में आ गई हूँ। इधर मम्मी भी मेरी नहा धो के पूजा पाठ कर रही थी। मम्मी तो बहुत विधि विधान के साथ पूजा करती हैं, मैं इतना देर नहीं कर पाती, सिर्फ अगरबत्ती जलाना, फूल चढ़ाना, उसके बाद हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ। बस हनुमान चालीसा पढ़ के इतना सब करने के बाद मेरा पूजा हो जाता है। बाकी भोग लगाना और पूरा विधि विधान करना ये सब मेरी मम्मी जी करती हैं, क्योंकि हम लोग को किचन में भी काम रहता है। पूजा पाठ करने के बाद फटाफट सबको नाश्ता देना रहता है, खाना बनाना रहता है, काम बहुत सारा रहता है। इसीलिए पूजा करने के बाद फटाक से किचन में आ गई हूँ। यहाँ पर चाय एक तरफ बैठा दी हूँ, एक तरफ ब्रेड सेकने लगी हूँ। चाय ब्रेड सबको दे दूँगी। उसके बाद नाश्ता वगैरह होने के बाद खाना बनाऊँगी, क्योंकि चाय ब्रेड खाएंगे लोग तो कुछ हैवी नाश्ता भी चाहिए, तो इसीलिए फिर किचन में लग गई। तो अब ये टाइमिंग है दोपहर का, घर का राशन ख़त्म हो गया था तो मम्मी बोली चल के सामान ले आते हैं घर का राशन। तो बस मैं अपनी मम्मी जी के साथ मार्केट में आ गई हूँ, स्मार्ट बाज़ार। लोग कहते हैं यहाँ पर सामान में बहुत ऑफ़र रहते हैं, बड़ा पैक लेंगे तो ज़्यादा ऑफ़र रहेगा, छोटे पैक पे भी रहता है। तो बस इसीलिए स्मार्ट बाज़ार मैं और मेरी मम्मी जी आई हुई हैं। हम लोग पूरे महीने का राशन लेना है तो ढेर सारा सामान भी लेना है, तो बस घूम टहल के देख के हम लोग एक एक करके सामान मैं और मेरी मम्मी निकाल रहे हैं, क्योंकि पूरे महीने का सामान लेना है तो सामान भी ढेर सारा है। और मेरी मम्मी जी एक एक सामान का लिस्ट बनाई रहती हैं, सारा सामान ले लेती हैं ताकि बीच में कुछ भी कम ना हो और बीच बीच में लाना ना पड़े, इसी वजह से सामान ढेर सारा रहता है। तो हम लोग सामान देख के एक एक करके निकाल रहे हैं।
लो तो आपको आपका
मैं तो पूरा सामान निकालने में लगी हुई थी, मेरी मम्मी जी पर्ची ली थी, पर्ची में क्या सामान मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है, बस वही सब टिक लगाने में लगी हुई हैं।
ये छोला मसाला
टिक लगा लगा के देखती रहेंगी। इस तरीके से करिए तो सही भी रहता है, पता भी चल जाता है कि कौन सा सामान लिए, कौन सा सामान नहीं लिए हैं, कौन सा मिला है, कौन सा नहीं मिला है, इस सब का अंदाज़ लग जाता है। इसीलिए टिक लगाना बहुत ही ज़रूरी रहता है। तो अब मैं आगे चलूँगी और बाकी सामान लेती रहूँगी। इधर देखिए करीब करीब पूरा टोटल सारा सामान ले ही ली हूँ। अब चलूँगी बिलिंग कराने के लिए। एक ट्रॉली मैं ली हूँ, एक ट्रॉली मेरा बेटा अविराज लिया है। हम लोग दो ट्रॉली भर के सामान लिए हैं, क्योंकि अब पूरे महीने का सामान लेना था तो सामान भी ढेर सारा था, इसीलिए पूरा सामान लेके अब चलेंगे बिलिंग कराने के लिए, क्योंकि टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया है। बस नाश्ता वगैरह करके खाना वगैरह बना ली थी, बना के मार्केट में आ गई हूँ सामान लेने के लिए। अभी हम लोग खाना नहीं खाए हैं, टाइम भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये तकरीबन टाइमिंग दो बजे का है। तो चलिए मेरा ब्लॉग तो यहीं तक है। आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए।
और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। फिर अगले ब्लॉग में आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।